नमस्कार मैं जहांगीर आलम आप देखने कोल फिल्म मिलर हर पल आपके साथ 16 महिने के बाद किरिसी कानून भील को वापस लिया गया है इस विज़े में क्या कहेंगा देखिए यह जो की सी आई जो बीजेपी मोदी जी इसारकाट जो पिंकिया था यह हम लोग किनमुल कर दोश्का हम लोग बोलता का खला करो आज सबसे बड़ा चीज है लालबद उसस्ति जब था वो एक टो स्रुलाप था वो बोलता था जाई जवान जाई किसान आज जतना किसान है भरदवस का सबका चाई वा शेप उत्तर पुद्देश राजिस्तान उधर के किसन का समग्र भरद वरस जो कननूं जो किया था पिंट उछind उसी का पतहर करने का बाद वो आज जितना किसान लोग है सबका मानेज्जाईवा हमारा नेत्री मंता बैनाच जी पहले से पहले से इकला कनूं का खिला पिला जाता उन्होंने संसत भेजाता वो लोग को घुसने ने नहीं दिया आज जितना भी जो भी हम लोग का हैं यहां पर पस्चिम बंगाल में जो चुना हुआता वो किशान का नेता लोग आयाता हम लोग का समत्तन में अपना भोट करने के लिए तो हमारा दिदी किशान का साथ है समिक का साथ है छक्र का साथ है जुब का साथ है अम पबलिक का साथ है मिलिणा इतना लंबा समय के बाद इस कानुम को फिर से वापस लिया गया तो इस बी से मैं सनुने में बोत है जतना किसी का समाल्चा लेने के लिए इसलिए भोट का राजनीति कर रहा है अगर ही करना ता अब मनें चाहिए था क्यों एक साल का लगबाग जितना किसान लोग को रस्ता का उपर छोड़ दिया गिया था इतना सीथ इतना बड़सा इतना घर्मी में अच्छा जैसा कि आपको मालूम है बीजेपी के कई सांसदों ने ये किसानों को पर आरूप लगाया था कि उन्हें वो पाकिस्तानी है खलिस्तानी है और वो चाइना मतलब उसको हावा दे रही है तो आज जो है किसकी जीत हुई है पाकिस्तानियों की जीत हुई या फिर किस तुनिए किसे मानने लालबादू शस्ति का वही जो बोला जय जो अन जय किसान भरत बसका किसान है सबसे हिम्मद बड़ा सबसे हिम्मद आज इंडस्ट्रिश आए आज बहुत सवे आप मियाए लेकिन पहले क्या था पहले था खेत मुझे दी किसान हुआ हम लोग का पहले मा तो आज जो है उसकी मतलब समाप्ति कर दीगें। कर दीगें नरेंदर मोदी द्वारा ही, इस जीसे में क्या कहने है। कानून लाए गए थे, ये कानून बहुत हरबड़ी में लाए गए थे, ये कानून बहुत जल्द पास करवाए गए थे, ये कानून पर चर्चा नहीं की गई थी। क्योंकि आज तक हम लोगों ने देखा कि अजादी की बात जो भी कानून लाए गए उसके उपर चर्चा की जाती है। कानून लाए हमारे समझ से बाहर था, और जब हमैं ये कानून ăngी की लीपी पढ़ी हमें समझ में आया कि ये को हमें लुटा जा रहा यह जैंडिकर तो किसानों के उपर में बहुत बड़ा परहार था , और इसना विरूद कि इस का विरोध किया। कि अगर कोई सरकार जबरदस्ती आपके उपर में कोई कानून ठोपना चाहती है और आप लगातार अच्छे तरीके से सांती रूप से अगर कोई अंडोलन करते हैं तो जीत आपकी पकी है पर अभी भी लड़ाई बहुत लंबी है हम लोगों ने MSP के उपर में बात किया कि य 22 रुपे की गरंटी देदेती है तो यह मिनीमम जो हमारा बचत है मिनीमम जो हमारी लागत है उसके उपर में किसान जो है वो बेच सकता है आज मैं Facebook में देख रहा हूं कि लोग कह रहे है कि बंगाल का किसान जाकर राजिस्तान में नहीं बेच पाएगा मैं कहना चाहता हू मित्रो बेच पाएगा पहले भी पाबंदी नहीं थी यह हमें बरगलाया जा रहा था हमें समझाया जा रहा था कि यह कानून बनने से लोगों को फैदा होगा पर आज हम कोई समान बजार से खरीटते हैं और जब खरीट के घर लाते पसंद नहीं आता है तो दुगांदार को को फैसला कर देना चाहिए था पर चलिए हम लोग बहुत-बहुत स्वागत करते हैं के फैसले पर हमारे देश के परदान मंतरी नरेंदर मोधी जी द्वारा तीन किर्सी कानून बिल पास किया गया था जिसके बाद नौंबर महिने से उस बिल के खिलाप में किसानों ने अपना आंदोलन शुरू कर दिया पूरे हिंदुस्तान में छोटे-छोटे जगों पे या दिल्ली मे आंदोलन किये गये जिसके बाद आज इस बिल को वापस ले लिया गया इस बिसमें क्या कहें क्या देखिज़ाजबी सत्र में जो किसacy कानो पास किया था, किसी के हित के लिए, किषक अतमी को हित के लिए, लेकिंग इंडिया का कुछ बुर्बक अतमी है, ज इन लोग को को बारे में ठुस्थ समझाने के लिए को शिद नहीं क्या, flex किसी क भीऀ आपका किषक के लिए कोई खरपी नहीं होगा किषक सार्थों के लेके किषक का उन्नोति का लेके किषक का पोग्रेश के लेके आप जो मी लापश हो गया बहुत दुख का बात परते पाड़ी गोर्मी लोग नेता लोग इसलिए दुख प्रकास करेंगे जो हमरा जो प्रानमंत्री जो किशक का हित के लिए जो काम किया था लेकिन देश का आदमी ठीक से नहीं सुचा किशक का अदमी इसलिए अगले दिन इसका अंदर में बाइसको लोग का भागाई के किसान बेवगूतर हैं ने किसान बेवकूप दर नहीं यह दोन होता है जब को कानून हो रहा कानून का इरुस्त नहीं बुला जाता है अंदल हुता है तो अंसमिल। तो अंदुल किया उसका रूप रखाखा उपर लेकिन आज पधानमत्री जो स्टैंड लिया था, यह आपस लेंगे ने हम लेकिन परिस्तिती का बिचार करके जो एवी जो बिचना परिस्तिती हाई उसका उसका बिचार मोर्स होआ आप अधान वन्ती सोचा जो सोचा सोचने में एक साल चार महिने लगबग इतना समय लिया है को यह कहां तक मतलब सही था देश के हिट के लिए या किसानों के कहां तक सही था इतना लंबल समय तोला महेने लगवाट देखिए किसान के के लिए ख़रापी नहीं थे लेकिन देश का आदमी लोग इसका बरे में सोचा इट नहीं पूछ आदमी इसका एग्रस्त में चल गया और आदमी लोग को इसको भड़काया और भड़काने के बाद जो डाइबाट हो गया वो डाइबाट होने का चलते अंगरन हुआ भड़काने वाला मतलब कौन था कौन भड़काया दिसका अदमी है कुछ हमारे एकसपडी का लेकिन ऐसा बोला गया भारती जंता पार्टी के कुछ सांसद ने ये किसानों पर आरोब भी लगाया कि यह किसानों की हुई है या फिर पकिस्थानियों की चाइना का जो एको समझाया था इसे अपके पार्टी के दौरा ही यह आरोप स्टेट कमीटी का मेंबर फुर्लाफ जरुबाज धन्यवाद प्रधान मंतरी मेंदर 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 के वारा किसानों के जीन को खार्श किया गया जिसके बाद मॉंबर मेंदर से कुसान लोग के वहाद वो चड़क पर अंदोलन करनी चुले उप्रेश वहाद से उस जिल को खारिच कर दिया गया सर्वान मंतर ने तो जुदा मेंदर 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 कूछ दिए लोकतांत्र वेष जोसे प्रधान मंतरी मुप्राहिं दो घुजा कि यहाद टेस में जब एक वर्ड कुछ किसान कुछ पारे किसाने कुछ किसान अगर इस बीन को मान नहीं रहें, उनकी समझदारी तो उन्होंने आज गुरू पर्व के दिन में, गुरू गुरू नानक जी के आज पर्व में, वापस लेके वो यह गा कि जब किसानों के हित में ये बिल नहीं है उन्हें लगता है तो मैं इतना लंबा समय क्यों लिया गया तो एक साल चे भी ज्यादा समय लिया गया तो मारे गया किसान मैं नमन जनाता हूं कि भारत में जो सरकार बना पाई हैं के इनतों सरकार बना करें पाई है इसमें आपके हो भूपन किसामों ओ.. करना था गोह लोग पॉर्डर मेफ थैं आंदोलगध कर रहे थैं उन्हें इस बिल का उपर में विस्वास नहीं था लेकिन सरकार की को विस्वास पिलाने के लिए कई बार क्यों किती लियूंग साथ इसके साथ अलोचना की बैठते मलाकाद की इस बीचा क्या एंगे थे बेस विल्ट का विरोध शित समुदाय के इसांग वर्ग के इस लोग कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने आज प्रकास पर्व के दिन में इस विल्ट को वापस लेंगे। मेरा परिचे मैं भादी जनता मज़ू ट्रेडियूमें कर कुल्टी की दामसाबर का अज्रेक्शिन। विल्ट कुल्टी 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 कुल्स